दोस्तों नमस्कार, मैं हूं Devesh. दोस्तों, भारत से जो गौ तस्करी होती है बांग्लादेश में, उस टॉपिक को हमने कई बार तरह तरह से कवर किया है, लेकिन हर बार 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 आप सभी ने एक ही पॉइंट हाईलाइट किया कि बांग्लादेश में यदि भारतीय गायें पहुंच रही हैं तो इसमें जितना दोष बांग्लादेश के सर पर जाता है उतनी ही कालिक भारतीय नेताओं के सर पर भी मरनी चाहिए। भारतीय नेताओं के सहयोग और साजिश के बगैर बांग्लादेश की ओर गौ तस्करी नहीं हो सकती। ये निष्कर्ष ऐसा था जिस पर आप पहले ही पहुंच चुके थे, कई बार पहुंच चुके थे, लेकिन आपकी आशंका कितनी सही निकली वो आज आपने टीवी पर देख लिया होगा। सीबीआई ने टीएमसी के एक वरिष्ठ नेता को धर दबोचा है। उनको भैया दो तीन बार बुलाया था कि भाई साहब आ जाओ, पेशी दे दो, लेकिन भैया जी वो नहीं आए, जांच में सहयोग नहीं कर रहे थे, तो परिणाम स्वरूप उनको गिरफ्तार कर लिया गया। लेकिन बड़ा सवाल यह है कि आखिर माजरा क्या है, मुद्दा किस बात का है। तो ये पूरा केस जुड़ा हुआ है साल 2015 से 2017 के बीच। सामान्य तौर पर यदि भारत से बांग्लादेश की ओर गौ तस्करी होती है तो गौ तस्करी रोकने का काम किसका है? बीएसएफ का है। बीएसएफ की ये जिम्मेदारी है कि वो गायों को पकड़े, तो बीएसएफ यही करती थी। स्मगलिंग की जा रही गायों को वो पकड़ लेते थे, लेकिन बीएसएफ भला उन गायों का क्या करेगी, इसलिए बीएसएफ उन गायों की ऑक्शन करती थी, नीलामी की जाती थी उन गायों की, और उन गायों की नीलामी जानबूझकर ऊंचे दाम पर की जाती थी। क्यों की जाती थी? ताकि किसान उन गायों को खरीदे, गाय दूध दें, दूध से दही बने, घी बने। तो इस उद्देश्य से पकड़ी गई गायों को नीलामी के जरिए मंडी में बेचा जाता था ताकि किसान उनको महंगे दाम पर खरीदें। लेकिन ये जो टीएमसी के गौचोर हैं, उन्होंने क्या किया? उन्होंने बीएसएफ के अधिकारी के साथ मिलीभगत की। परिणाम स्वरूप जो नीलामी में गायों की कीमत है वो कम लगाई गई, बहुत कम दाम पर गायें बेची गईं। चूंकि गायें मिल रही थी सस्ते दाम पर, इसलिए लोगों ने उन्हें खरीद लिया और अंततः उन गायों को भारत से बांग्लादेश भेज दिया गया। मतलब बीएसएफ के सैनिकों ने जैसे तैसे मेहनत करके गौ तस्करी को रोका, सैनिकों ने सफलता प्राप्त करी, लेकिन अंततः कुछ अधिकारियों की मिली भगत से उन गायों को वापस भेज दिया गया बांग्लादेश कटने के लिए। जाहिर है चूंकि ये साजिश बहुत बड़ी थी, इसमें कई सारे प्लेयर्स थे और गायों को अंततः स्मगल किया जाना था भारत से बांग्लादेश की ओर, इसमें मोटा मुनाफा कमाया जा रहा था और वह पैसा अंततः किस तक पहुंच रहा था? टीएमसी के नेता तक। टीएमसी के नेता ने उस पैसे का इस्तेमाल करके अपनी व्यक्तिगत संपत्ति खड़ी करी, लेकिन दोस्तों स्वाभाविक अनुभव की बात है, वो जो व्यक्तिगत संपत्ति है वो ना के बराबर होगी। अधिकांश पैसे का इस्तेमाल किस चुनाव प्रचार में, किस इलेक्शन कैंपेन में किया होगा, इसका अनुमान लगाने की क्षमता हम सभी के पास है। भूतकाल में पश्चिम बंगाल में जितने भी चुनाव हुए उनके लिए पैसा किसका खून बहाकर इकट्ठा किया गया, गाय चोरों की सरकार आज बैठी हुई है पश्चिम बंगाल की सत्ता में। अब जबकि टीएमसी के एक बड़े नेता रंगे हाथों पकड़े गए हैं गाय के खून से, तब जैसे ही यह गिरफ्तारी हुई है तो भारत में लोगों को लगने लगेगा लोकतंत्र खतरे में, सेकुलरिज्म पर आंच आ गई है। मतलब दोस्तों इन लोगों का कंसेप्ट क्या है? देश लुटता रहे, छोटे छोटे गरीब किसान बर्बाद होते रहे। शॉर्ट टर्म में सत्ता में बने रहने के लिए इन्होंने लॉन्ग टर्म में भारत के भविष्य पर सवालिया निशान लगा दिया और उसके बाद ये बोलते हैं कि लोकतंत्र खतरे में है, सेकुलरिज्म पर आंच आने वाली है। जाहिर है इस बार फिर कहेंगे ये फेडरलिज्म का नाम ले लेकर ये फूट फूट कर रोएंगे। इनके अनुसार तो भैया लोकतंत्र और सेकुलरिज्म भारत में तभी जिंदा रहेंगे जब देश का बेड़ा गर्क हो जाएगा। पिछले सत्तर अस्सी सालों में किस तरह की सरकारें भारत में थी वो तो आपको जानकारी है। हर घर में शौचालय का निर्माण हो इसके लिए भारत ने इंतजार किया मोदी सरकार का। हमारे देश में जो पुरानी सरकार थी उनके नेता जो है सिर्फ शासन करने के लिए भारत आते थे, छुट्टियां मनाने के लिए, इलाज कराने के लिए विदेश जाते थे। जब सत्ता में बैठे लोग ऐसा करते हैं तभी होता है लोकतंत्र सुरक्षित, तभी जो है सेकुलरिज्म आगे बढ़ता है। लेकिन दोस्तों इस पूरे घटनाक्रम में बड़ी बात यह है कि यह जो घटनाक्रम अभी हो रहा है, सीबीआई ने तो गिरफ्तारी अभी करी है, आपको तो इस पूरे घटनाक्रम का अनुमान आशंका बहुत पहले से थी। इसलिए समय से पहले समस्या की जड़ पकड़ना सबसे बड़ा गुण होता है दोस्तों। समय से पहले समस्या का रूट कॉज एनालिसिस करने के लिए समस्या की जड़ पकड़ने और उसका इलाज सुझाने का काम आपने पहले किया था। आप चिल्लाए तब जाके मोदी सरकार अब जागी है। साथ में दोस्तों यह वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।